पाकिस्तान की कोड में तोड़ फोड करके पाकिस्तान की मिलिटरी ने फोर्स ने इमरान खान को गरिबान से पकड़ कर घसीट के गिरफतार किया और बड़े ही बुरी तरह से गिरफतार करके इमरान खान को ले गए और खबर ये भी है कि गिरफतारी के बाद इमरान खान के साथ मार पीट भी गया है और इमरान खान को बुरी तरह से मारा भी गया ये बात साफ है कि पाकिस्तान के इमरान खान को अब कतल कर दिया जाएगा क्योंकि शेबाश शरीफ की सरकार और विरोधियों के लिए जो दूसरी पार्टीज हैं उनके लिए एक अकेला इमरान खान काफी जादा भारी पड़ रहा था ऐसे में पाकिस्तान की जादा तर अवाम पहले से ही इमरान खान के साथ नजर आ रही थी अब गिरफतारी के बाद चारो तरफ पाकिस्तान में दंगे भड़क गए हैं पाकिस्तान के इमरान खान के पूर प्रदानमंतरी इमरान खान के समर्थकों ने अलग अलग जगा अपन आखीन भीड चाहिए। दोस्तो इतना ही नहीं ये दंगे कोई छोटे मोटे नहीं थे पाकिस्तान के इम्रान खान के जो समर्तक हैं वो कोई छोटे मोटे नहीं हैं काफी जादा हिम्मत रखने वाले हैं और उन्होंने पहरे ही कह दिया था कि इम्रान खान हमारी रेड लाइन है और ये पाकिस्तान की नचनिया सरकार को ये जो अभी शायबाश शरीफ की नचनिया सरकार है इसको अच्छे से मालूम था कि अगर हम हाथ इम्रान खान पर डालेंगे तो फिर क्या होगा लेकिन इसके बावजूद इम्रान खान को गयर कानूनी तरीके से गुंड़ई के अंतर्गत गिरफतार किया गया लेकिन इसके बाद पाकिस्तान के जो इम्रान खान के समर्थक हैं उन्होंने इसका जवाब देना शुरू कर दिया ISI के अधिकारी जो खूविया एजिंसी में काम करने वाले सीनियर अफसर हैं जिस कॉलोनी और जिस जगह उनके मकानात हैं वहाँ दंगे शुरू हो गए अवाम कर दो क्मांडर घर का दुर्वाला तोड़ के में अंधर प्राएं कर दो गई है कि ये देखरे गात आ मेरान खाण को न चीए में पोंच एवाभ पाइया को और यहांद कर्याशन पर आपको का देशी खिर उटर्वा रश इम्रेड गाव भूद आ हमरान कि नर्थे क्लाओर रूसे मöhnt 90 कि ज्या अगाय कर दो का में म हमोंचान को देख जोजा होगा Yoge...? दोस्तों हालात कितने खराब हैं अब इस खबर से समझिए ये देखिए पाकिस्तान के मयानवाली एरफोर्स बेस में जे सिक्स फाइटर जेट का जो पुतला था जन्नता ने पाकिस्तान के अवाम ने उस तक को फूक दिया हलात इतने खराब हुए कि पाकिस्तान आर्मी के उपर भी इमरान खान के समर्तकों ने हमला कर दिया साव जाय है कि पाकिस्तान की आर्मी और आई-एस-ाई की मिली भगत से पूरु प्रदानमंतरी इमरान खान को गिरफतार किया गया और अब शायद ही उनको जिन्दा छोड़ा जाए ये बात पहले से बताई जा रही थी अन्देशा जिस बात का लगाया जा रहा था कि इनको गिरफतार करके मारा जा सकता है या सीधा गोली मारी जा सकती है आप देखिए कि इस वेक्ति को इमरान खान को पहले गोली मारी गई जान से मारने की कोशिश की गई पूरी दुनिया को पता चल गया कि इमरान खान को गोली मारी गई है और इसकी जान खत्रे में है लेकिन इनसाफ मिलने के बजाए हुआ ये कि उस व्यक्ति को और गिरफतार कर लिया अब इसके बाद दंगे तो हो नहीं थे पाकिस्तान के पूर प्रतामंतरी इमरान खान के समर्थकों का गुस्सा इतना ज़ादा बढ़ गया कि जो आर्मी में मौझूद जो बड़े बड़े आला अफसरान हैं उनकी गाडियों को चुन-चुन कर तोड़ना शुरू कर दिया गया दोस्तो इतना ही नहीं ये तो बहुत छोटी सी बात है अब इससे बड़ी बात बताता हूँ आपको पाकिस्तान मिलिटरी के कमांडर तक के घर के अंदर ये भीडु घुज गई और घर के अंदर तोड़ फोल मजाना शुरू कर दिया कर दोड़ना शुरू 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 तो आपने देखा कि पाकिस्तान आर्मी के जवानों के घरों के लिए तोड़ो की लेकिन इस से एक कदम आगे कि अब तस्वीर दिखाना चाहूंगा कि आर्मी में काम कर रहे वाले जवानों और कमांडरों गरों में आग तक लगा दी गई है पाकिस्तानियों के द्वारा आज ने देख सकती है यंग्सकर्ज में इतना ज़्यादा गुस्टे इस तरह कि वीजियोज आज तक पाकिस्ट में देखने को नहीं मिले और हमारे लोग पता नहीं क्यों नहीं समझे जब ये लोग ये आपके साथ में देगे तब कौन आपका साथ देगे अब इन तमाम खतरनाक तस्वीरों के बाद आपको क्या लगता है कि हालात नॉर्मल होंगे नहीं पाकिस्तान आर्मी की तरफ से इन परदर्शंकारियों पर एहतजाज करने वाले भीड़ पर गोली बारी की गई बिल्कुल ओपन फायर किया गया जिसमें खबर ये आ रही है कि अब तक 12 लोगों की मौत हो चुकी है बिल्चारा पुसल पे शेलिंग शुरू कर दी बॉलीस ने कि अधर दोस्तों पाकिस्तान की रेडियो बिल्डिंग में भी आग लगा दी गई है करेंसित की रेडियो बिल्लिंग में अधर भी आख़ियों आख़िष दोस्तों पाकिस्तान की ये व्याख़एं प्रूशाओं पीस्तां की रेडियों अधर रेंडियों अधर पाकिस्तान की आर्मी की अब पतलून फटने वाली है क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी ने अपने ही जनता के साथ गदारी जैसा सुलूप कर दिया है कल तक जो पाकिस्तान की आर्मी से प्यार करता था अब वो बंदा खुद पाकिस्तान आर्मी के चेक पॉइंट जला रहा है औ आसे मुनिर देरू पेगाम है, के शकरदेखलों आसे मुनिर, ये जोगी मेने जलाइए, ये जोगी मेने जलाइए, बातार जालना कि पाकिस्ताइं के उस्तु आपनाना नता ना. सुनने आसे मुनीर यह भाजुदा की बाक्रियात यह इसको समय दो यह वाज दीजे आसे मुनीर हम इसी तरह तेरा जी एच क्यू चलाएंगे इंशाला तुझे होना ची यह तावा भारत की सरदों में वगर तू हमारे खिला वागिया है आसे मुनीर तू तल्ला है वाज तुभाइरल करो उसको मेरी शक्राइब यह वाजुदा की नहीं कोई पॉजिटिव नहीं होगा कोई पॉजिटिव नहीं होगा आसे मुनीर मेरी इस पार को तूम यह समझ लो कि यह वह नहीं है क्या सबक्ता है कि तुम हमारे खिलाप हो और पब्लिक को बारे जियाच कोश्ची की तरफ देवान हो यह होगा पब्लिक जाएगी जियाच की तरफ पाकिस्तान में इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है वहाँ जो अवाम कर रहे हैं परदर्शनकारी जो कर रहे हैं वो गलत नहीं है यह गैर कानूनी काम हुआ है तो पाकिस्तान में आग लगना जरूरी था क्योंकि देखिए अगली ख़वर यह है कि पाकिस्तान की कोट ने पाकिस्तान पुलिस और पाकिस्तान आर्मी के टॉप कमांडरों को टॉप अधिकारियों को बुलाया है यह पूछने के लिए कि आक ने पाकिस्तान के पूर प्रदानवंतरी इमरान खान को किस बिना पर गिर गिरफतार किया भाई तो या ने, कोट खुद हैरान है कि इम्रान खान को किए सुनवाई चल रही है अपने मसले पर उनका केस चल रहा है वो अगला बनदा पेश होने की लिए आया तो गिरफतार क्यों कर लिया गया साफ सीवी बात है इमरान खान की जान इस वक्त बड़ी मुसीबत में है मौत के मुँ में इमरान खान का जा रहा है हालात अभी और बिगड़ेंगे इस स्पेशल रिपोर्ट पर अपने रा कॉमेंट में जरूर लिखिये रिपोर्ट को शेर किये दौाओं में याद रखिये जाहिन